प्रिया सखी गुर्दे भगवान की चर्णों में कोटी-कोटी नमन गुर्दे भगवान इस शरीर से कामवासना खतम हो गई है पती को कामवासना बहुत है क्या करूं माग दशन करें पती के अनकूल चलना चाहिए जब दो पानि ग्रेंड करते हैं पती और पत्री तो एक दूसरे को शायोग करके मित्रभाव से चलाना चाहिए हमें अपनी रुची दूसरे पर नई थोपनी चाहिए बात ध्यान रखना चाहिए हम दोनों एक मार्ग के शाथी है तो हमको चाहिए कि हमें अपनी रुची उसक अपनी रूची में उसको अनकुल कीजिए, अगर वो अनकुल नहीं होता, तो आप कोशिश कीजिए, कि आपके ब्रती के कारण कहीं वो बेविशार में न उतर जाए, गंदे मार्ग में ले जाए, उसका साथ दो, आप उसकी साथी हो, आपका ब्रह्मचर युतना मानने होगा जितना पती की आरादना मानोगी, पती को सब्सक्र, एक मित्र है, मालो हम के रहे हो, पती पर में शुड़ता है, समत माने है, तो एक मित्र है, हम दोनों मिलकर कि संसार मार्ग में चलना है, तो हमारी रुची ही पूरी थोड़ी होती है, दोनों की रुची मिलने चाए, अग क्या सिर्फ अपनी रुची का पोशन नहीं होना चाहिए अगर हम दो मिलते हैं दोनों मित्र बनते हैं तो एक दूसरी की रुची का आदर करें एक दूसरी की रुची का शायोग करें तभी तो जीवन यात्रा चलेगी नहीं तो ऐसे नहीं चलेगा आप ब्रह्मचारी बनके बेठ्वारों विविचार में प्रवत्तों हो जाए तो आपने पानिक ग्रहन किया था ये आपकी मितरता नहीं सही रहे हां वो बहुत ही विविचारी है अन्य-ण्य-ण्य तो फिर अपने को अलख कर लेना चाहिए अगर वो एक पतिनी ब्रत है तो हमें उसका सायोग करना चाहिए उसमें ब्रह्मचर की तरह ब्रति ना रखकर अपने पती की अनकुलता की तरह ब्रति रखने चाहिए